हैं। मम्मी जो है वो हाउस वाइफ हैं, एक छोटी सी सिलाई की सेंटर खोले हुए हैं, तो वो सिलाई करती हैं, वो खर्चा पहुंचाती हैं।
कितने साल से आप तैयारी कर रहे हो? प्रयागराज में मौजूद हूँ और यहाँ पर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के बाहर लगातार पाँच दिनों से प्रोटेस्ट कर रहे हैं अभ्यर्थी और अभ्यर्थियों से भी हम लगातार बातचीत करके आप तक पहुँचा रहे हैं और साथ ही साथ हम ये भी जानने की कोशिश कर रहे हैं कि जो अभ्यर्थी हैं ये सिस्टम से कितना परेशान है और किस तरह की परिस्थितियों में रहकर तैयारी करते हैं परीक्षाओं की और जब परीक्षाएं जब इस तरह से बार बार टलती हैं, डिले होती हैं, तो उन पर क्या बीतती है, तो उनकी जो मानसिक पीड़ा है, जो उनके घर परिवार में स्थितियाँ होती हैं, वो भी हम जानने समझने की कोशिश कर रहे हैं। एक और अभ्यर्थी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं और हम लगातार देख रहे हैं कि अभ्यर्थी प्रोटेस्ट में भी हमें दिखाई दिए थे, तो उनके रूम पर हमने आके जाने की कोशिश की कि आइए देखते हैं कि किस तरह से ये रहते हैं। क्या नाम है आपका?
जी, मेरा नाम सत्येंद्र राठौर है।
सत्येंद्र, ये आपका रूम है, क्या रेंट है इसका?
जी, इसका रेंट मैम पैंतालीस सौ रुपये है।
हम्म, दो बेड देख रही हूँ तो ये जरूर आप दो लोग ही हैं यहाँ पे, ऐसे ही रहना है कई लोग आधा आधा।
जी जी, इसमें दो लोग हैं, हाँ, आधा आधा रेंट शेयर करते हैं।
घर में कौन कौन है आपके?
घर में मम्मी हैं, पापा हैं, भैया हैं, बहन है, सबसे छोटे हम ही हैं।
सबसे छोटे हैं।
जी।
कमाने वाले कितने हो गए?
कमाने वाले सिर्फ पापा हैं और बड़े भैया कमाते हैं। मम्मी जो है वो हाउस वाइफ हैं, एक छोटी सी सिलाई की सेंटर खोले हुए हैं, तो वो सिलाई करती हैं, वो खर्चा पहुंचाती हैं।
हम्म।
पापा भी कभी जी हाँ, जो भी खर्चा आता है घर से ही आता है।
अच्छा, घर से खर्चा आता है। कौन सा एग्जाम आपने दिया था लास्ट?
लास्ट एग्जाम में RO ARO का दिया था।
वही जो लीक हुआ।
हाँ, जो पेपर लीक हुआ था, लीक होने के बाद फिर उसका वेट करते रहे कि पेपर 22 दिसंबर को होगा।
हम्म,
एक उम्मीद लगाए बैठे थे, पूरी तैयारी के साथ बैठे थे।
हम्म,
अचानक एक नोटिस आता है कि एग्ज़ाम दो पालियों में होगा।
हम्म,
अब जब दो पालियों में होगा तो कहीं ना कहीं नॉर्मलाइजेशन की भी उन्होंने बात की। अब नॉर्मलाइजेशन में मैम हम लोगों को सबसे बड़ा खतरा ये है कि जो एक बैकडोर की भर्ती है वो लोग अपने लोग सेलेक्ट करेंगे उसमें।
अच्छा।
जी, अब नॉर्मलाइजेशन की आवश्यकता पड़ क्यों रही है आपको? जिस विधिवत तरीके से एग्ज़ाम चल रहे थे वंश पाली में, चाहे पीसीएस का हो चाहे RO ARO का हो, दोनों एक पाली में आपको कराने चाहिए थे।
हम्म,
आप कह रहे हैं कि अभ्यर्थियों की संख्या ज़्यादा होने की वजह से और जो हमें सेंटर हैं अपर्याप्त मिल रहे हैं उसकी वजह से, तो अभ्यर्थियों की संख्या इंक्रीज हो क्यों रही है?
हम्म।
उसके पीछे का भी तो कारण होगा जो आप रोजगार नहीं दे पा रहे हैं। आप रोजगार दीजिए तो छात्र कुछ कम हो, अन्य फील्डों वाले भी इसी फील्ड में आ रहे हैं सभी।
कितने साल से आप तैयारी कर रहे हो?
हम मैम 2017 से तैयारी कर रहे हैं।
अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, सात आठ साल।
जी, लेकिन फिलहाल जी, लेकिन फ़िलहाल जो है प्रयागराज में हम लास्ट डेढ़ साल से आए हुए हैं।
अच्छा,
जी, घर पे बैठ के ही तैयारी कर रहे थे।
तो डेढ़ साल में कौन कौन सा एग्जाम दिया अभी?
डेढ़ साल में मैम मैंने सिर्फ एक एग्ज़ाम RO ARO का दिया था और एक एसएससी में सीजीएल का एग्ज़ाम दे दिया था।
हम्म।
जी, उसके अतिरिक्त कोई एग्ज़ाम नहीं दिया अभी।
तो RO ARO को लेकर तो अभी जैसे संशय ही अभी मतलब कुछ क्लियर नहीं है डेट या एक शिफ्ट में होगा नहीं होगा, क्या करेंगे अब?
जी।
मतलब वेट करेंगे, क्या करेंगे?
अब मैम घर पे जाएं तो भी परेशानी है। आस पड़ोस मोहल्ले रिश्तेदार सब यही पूछते हैं कि बेटा बाहर पढ़ रहा है। मैम सबसे बड़ी एक गरीब परिवार के निम्न परिवार के लड़के के लिए समस्या ये होती है कि समाज से लड़ना पड़ता है उसे, क्योंकि हम लोगों में, गरीब लोगों में एक चीज़ है कि जैसे ही लड़का 18 या 19 साल का एज का होता है तो अधिकांश हम लोग कमाने की तरफ भागने लगते हैं, क्योंकि एक परिवार का फैमिली बैकग्राउंड इतना सुटेबल नहीं होता है कि हमें आगे बढ़ सकें, पढ़ सकें।
हम्म।
बहुत मुश्किल से ज़्यादा से ज़्यादा पाँच साल छः साल तैयारी कर पाते हैं।
हम्म।
अगर यही सरकार रेगुलर जॉब निकालती रहे तो एक संभवता बनी रहती कि इस साल नहीं हुआ चलो अगली साल हो जाएगा। अब यही बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, तो मेरे सामने अब लास्ट ऑप्शन यही है कि हम इंतज़ार करें। अब इन जी जी
घर वाले पूछते होंगे क्या जवाब देते हैं, घर जाते हैं आप तो क्या कहते हैं वो लोग?
घर वाले पूछते हैं बेटा क्या हो रहा है, कब तक तैयारी चलेगी। रिश्तेदार वाले मामा लोग भी पूछते हैं बेटा कब तक तैयारी करते रहोगे, यूँ ही तैयारी करते ही रहोगे ज़िंदगी भर क्या क्या घर वालों के माँ बाप का बोझ नहीं उठा पाओगे क्या आप? अब मैं मेरे सामने सबसे बड़ी दुविधा ये है कि हम अब कमाएँ या पढ़ाई जारी रखें। अगर पढ़ाई जारी रखते हैं तो घर वालों के ताने, रिश्तेदारी के ताने, और अगर कमाने की तरफ पीछे चले गए तो मेरी पढ़ाई अधूरी रह जाएगी।
पढ़ाई अधूरी रह जाएगी।
हम तो यही चाहते हैं कि जितनी जल्दी एग्ज़ाम हो जाए। भाई नोटिस आपने वही सेम आयोग है, कोई आयोग में परिवर्तन तो है नहीं है। आपने पीसीएस का निकाल दिया है, RO ARO का भी आप निकाल देते हैं, आप क्यों डिवाइड कर रहे हैं?
परेशानियाँ और किस तरह की आप लोगों को यहाँ पर होती हैं? आप ये थोड़ा घर से अलग यहाँ पर रहते हैं, एक रूम रेंट पर लेकर रहते हैं, खर्चे पानी होते हैं, बार बार हर महीने पैसे मांगने होते हैं, और आप कह रहे हैं कि इतने सालों से आप तैयारी कर रहे हैं, तो मन में कई तरह के सवाल आते होंगे ना कि आखिरकार कब तक ये सब रहेगा, कब मैं डिपेंड बनूंगा, मतलब खर्चा मांगने में भी थोड़ा सा लगता होगा कि कब तक मांगता रहूंगा।
मैम जब घर से खर्चा मांगते हैं ना तो अंदर से इतना हेजिटेशन होता है कि कैसे मांगे, किस मुंह से इनसे खर्चे मांगे, कि हम हाथ पांव बराबर कर दिए माँ बाप ने, पिताजी की हाइट के बराबर योग्य हो गए हम, लेकिन उनसे पैसे मांग रहे हैं हम।
हम्म।
हम लेकिन मजबूर हैं, करें तो करें क्या। पिताजी भी हमारे किसान हैं, गरीब मजदूरी करते हैं। माताजी जैसे हमने बताया कि वो सिलाई सेंटर खोले हुए हैं, सिलाई महिलाओं के वस्त्र सिल सिल के पैसे इकट्ठे जोड़ जोड़ के हमें पैसे भेजती हैं, कैसे भी मेरा बेटा आगे बढ़ जाए, कोई एक सरकारी जॉब पाले। लेकिन मैम क्या करें हम, हम सबसे बड़े मजबूर ये हैं, हम प्रशासन और इन सब आयोगों के सताए हुए हैं। कोई भी एग्ज़ाम हमारा सुचारू रूप से नहीं हो पा रहा है, सब में डिले हो रहा है।
माँ क्या कहती हैं आपकी?
माँ जैसे ये धरना हो रहा था तो माँ को पता चला कि धरना हो रहा है, प्रदर्शन हो रहा है, तो सबसे पहले तो माँ पिताजी का सबसे बड़ी सिक्योरिटी को लेके होता है कि कहीं ऐसा ना हो कि आप धरने में मेरा बेटा जाए, कहीं हाथापाई हो जाए या पुलिस प्रशासन कोई उठा ले, एक केसेस हो जाए उसके ऊपर, तो पूरा करियर ब्लैंक हो जाता है।
लेकिन फिर भी हमारी फैमिली हमारे सपोर्ट में है। उन्होंने कहा है कि बेटा अपने हक की लड़ाई है, आप जिस हिसाब से लड़ना चाहे उस हिसाब से लड़िए, आप अपनी तरफ से कोई गलती नहीं करिए। इस देश में गांधी जी भी पैदा हुए हैं, भगत सिंह भी पैदा हुए हैं। गांधी जी के आंदोलन जैसे रहे हैं अहिंसा के, उस आंदोलन के मार्ग पे चल के अपनी मांग रखिएगा। एक ना एक दिन शांति से आप अपनी मांग रखेंगे तो ज़रूर आईओ मानेगा, क्योंकि उन लोगों के भी बच्चे होंगे, वो लोग हमारी पीड़ा समझ सकते हैं। जी।
बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
जी।
तो देखिए एक और अभ्यर्थी और इनसे हमने बातचीत की है, तो किस तरह से इनकी जो घर की स्थितियां हैं उन्होंने बताई। इनकी जो माँ है सिलाई कर करके जो है इन्हें खर्चा यहाँ पर भेजती हैं और यहाँ पर इनको भी बार-बार जो है अपना खर्चा के लिए पैसे मांगने में काफ़ी अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि इतने सालों से तैयारी कर रहे हैं और बार-बार पेपर डिले होना या लीक हो जाना, इस तरह की घटनाओं की वजह से इतने साल बीत जाते हैं लेकिन वो एग्ज़ाम नहीं दे पाते, क्लियर भी नहीं हो पाता है। तो ये बहुत बड़ी एक समस्या यहाँ पर है। अब यहाँ पर ये देखना होगा कि RO ARO का एग्ज़ाम कब होता है और साथ ही कितनी शिफ्ट में होता है। जिस तरह से पीसीएस का क्लियर हो गया, लेकिन पीसीएस की अभी डेट क्लियर नहीं हुई है, तो अभ्यर्थी अब क्या करेंगे ये भी यहाँ पर देखना होगा। लेकिन दूसरी तरफ जो दूसरी तस्वीर है वो ये है कि किस तरह से अभ्यर्थी यहाँ पर रहते हैं, कितनी मुश्किल से एक ही कमरे में रहते हैं, यहीं पर अपना खाना पकाते हैं, यहीं पर रह रहे हैं और घर से दूर रह रहे हैं और घर वाले इसी आशा में यहाँ पर बैठे कि एक दिन उसके बेटे की नौकरी लगेगी और वो एक सरकारी नौकरी लेकर घर आएगा। लेकिन कब तक उनके घर वाले इसी तरह से इंतजार करते रहेंगे ये देखना होगा। अब सरकार आगे इसमें क्या कुछ फैसला लेती है RO ARO को लेकर, ये भी देखना होगा। प्रयागराज से UP Tak के लिए सरिता तिवारी की रिपोर्ट।